लौकी की तो आपने बहुत सारी recipes ट्राई की होगी। आज हम लौकी की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शेयर करने वाले हैं। ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये खाने में। बनाने में बहुत आसान है, टेस्ट में बहुत ज़्यादा शानदार है। तो चलिए इसको हम बनाना स्टार्ट करते हैं। और अगर वीडियो आपको पसंद आएगी ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर हमने ये गोल लौकी ली हुई है। आप इसमें लंबी वाली जो लौकी होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है, इसका छिलका बहुत ही ज़्यादा पतला है, ये देखिए। तो बहुत ही सॉफ्ट है, काफ़ी फ्रेश लौकी ये हमने लिया हुआ है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अब चलिए इसको हम कट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको हम इस तरीके से कट करेंगे और इसका हम छिलका हटा लेते हैं। तो अगर इसका छिलका थोड़ा सा टाइट होगा ना, तब आप उसको प्रेशर कुकर में बनाइएगा। और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है ना, तो इसको हम कढ़ाई में बनाने वाले हैं। और ये रेसिपी यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए अब इसका हम छिलका हटा लेते हैं। अगर आप लौकी नहीं भी खाते हैं ना, तो इस रेसिपी को ट्राई करने के बाद तो श्योर है कि आपको ये लौकी बहुत ज़्यादा पसंद आने लगेगी। तो ये देखिए, लौकी को तो हमने छील लिया है। अब इसके छोटे-छोटे से हम टुकड़े कर लेते हैं। ये देखिए पतले पतले से। तो इसे ना बहुत बड़े टुकड़ों में हमें नहीं कट करना है, बाकी आपकी चॉइस है, अगर आपको थोड़े बड़े टुकड़े रखने हैं तो रख सकते हैं। ये देखिए हमने थोड़े से छोटे ही टुकड़ों में इसको कट कर लिया है और अब एक बार इसको हमने पानी से अच्छे से साफ भी कर लिया है। ये देखिए इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पर हमने ग्रेवी के लिए लिया हुआ है, तीन मिर्ची ली हुई है हमने। तो ये थोड़ी सी हरी और लाल मिर्ची जो मिक्स रहती है ना, वही हमने ली है। और तीन हमने टमाटर लिए हैं। तो इसका हमें क्या करना है ना, इसका हमें पेस्ट बना लेना है। इसमें हम प्याज नहीं डाल रहे हैं। तो चलिए इसका हम पेस्ट बना लेते हैं। तो ये देखिए पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हमने लेना है एक कढ़ाई, गैस हमने ऑन कर दी है। इसमें डालेंगे सरसों का तेल दो बड़े चम्मच। तेल का भी इस्तेमाल हम बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। तेल गर्म होने के बाद डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा और ये एक यहाँ पे हम तेज़पत्ता डाल देते हैं। और ये अदरक लहसुन का पेस्ट है, आप इसको ग्रेट करके डाल सकते हैं। और उसके बाद ये जो हमने अभी पेस्ट बनाया ना, ये डालेंगे। एक चम्मच डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, इससे ना बहुत ही बढ़िया कलर आता है। एक चम्मच डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देते हैं। गैस के फ्लेम को हम धीमा ही रखेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा जलने ना पाए ना। और इसे क्या करना है, अब हमें ढक देना है दो मिनट के लिए, ताकि सारे मसाले और जो टमाटर का पेस्ट है ना वो अच्छे से पक जाए इसमें। तो ये देखिए तेल इसमें से रिलीज़ होने लगा है, मसाले भी काफ़ी अच्छे से इसमें पक चुके हैं। ये देखिए कलर कितना बढ़िया आया हुआ है ना। तो रेड चिली जो पाउडर हम डालते हैं ना, उससे कलर बहुत बढ़िया आता है। थोड़ी सी हम इसमें धनिया की पत्ती डाल देते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही अच्छे से खुशबू भी आने लगती है इन मसालों से। तो अब इसमें हम डाल देते हैं लौकी जो अभी हमने कट करके रखी हुई है और इसको हम अच्छे से मिला देते हैं। तो गैस के फ्लेम को अभी हमें मीडियम पे ही रखना है, अभी हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। तो इसको पहले हम अच्छे से मिला देंगे और फिर ना इसको हम ढककर पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए, ताकि जो लौकी है ना वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और ये लौकी काफ़ी फ्रेश है, काफ़ी छोटी थी ना और ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी थी, तो बहुत ही जल्दी से कुक भी हो गई थी।
तो ये देखिए, दो मिनट तक हमने इसको ढककर पकाया है। ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है, बहुत ज़्यादा तो नहीं। ये देखिए, और अब इसमें हम डालेंगे पानी। तो पानी ना इसमें बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है। तो ये देखिए, अगर आपको चावल से खाना हो तो आप थोड़ा पानी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़ी गिलास के जितना पानी डाला है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम नमक डाल देते हैं और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद इसको ढककर हम चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे धीमी आंच पर। तो चलिए इसको हम ढक देते हैं और इसको हम कुक होने देते हैं। तो ये देखिए, चार मिनट हो चुके थे और ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई थी, क्योंकि मैंने बोला ना कि लौकी जो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट थी तो इसको कुक होने में टाइम नहीं लगा है। तो अब ये अच्छे से पक चुकी है ना, तो अब इसमें हमें क्या करना है, एक छोटी चम्मच डालना है हमें गरम मसाला, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इससे। और यहाँ पे हमने अमचूर पाउडर लिया हुआ है, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है ना सब्जी में, तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है वो। तो बस इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक से डेढ़ मिनट के लिए ना इसको ढककर और पका लेते हैं। और बाकी इसमें पानी की जो कंसिस्टेंसी है वो आप देख ही सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसमें नहीं है। तो अब तेज़ पत्ता तो हम इसमें हटा देते हैं क्योंकि इसका फ्लेवर सब्जी में काफ़ी आ चुका है ना। तो अब इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती। गैस हमने ऑफ कर दी है। मसाला डालने के बाद हमने केवल एक मिनट के लिए इसको पकाया है। और सब्जी का कलर देखिए कितना ज़्यादा ये शानदार लग रहा है ना, ये देखिए। लौकी की तो आपने सब्जी बहुत तरीके की बनाई होगी, बहुत सिंपल सब्जी भी बनती है, बहुत ज़्यादा मसाले वाली भी बनती है, लेकिन ये सब्जी हमने बनाई है बहुत ही कम मसालों के साथ, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। और एक बार आप इस तरीके से बना कर देखिए, गारंटी है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और इस सब्जी को आप चावल के साथ खाइए, सब रोटी के साथ खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने में काफ़ी ज़्यादा आसान है। और इसको हमने कढ़ाई में बनाया है, अगर आप कुकर में बनाना चाहते हैं ना तो सेम इसी तरीके से आप कुकर में भी बना सकते हैं। तो देखा आपने है ना इसको बनाना बहुत ही आसान। तो बहुत ही कम मसालों के साथ बहुत ही मज़ेदार सी ये सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। जो कलर देखने से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी ज़्यादा ये टेस्टी होगी। तो इस रेसिपी को ट्राई आप ज़रूर कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारी recipes पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरीके की और भी मज़ेदार सी रेसिपी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप जाकर देख सकते हैं।